हेलो साथियों, नमस्कार। मैं हूं Bajrangi Lal, आप देख रहे हैं Bajrangi Lal UPPCL YouTube channel. इससे पहले की क्लास में हमने चार चैप्टर कंप्लीट कर लिए थे, अगर जहां तक मैं सही हूं तो। आज की क्लास में हम संधारित्र मतलब कैपेसिटर और इंडक्टर, इन दोनों चैप्टरों को कंप्लीट करेंगे। तो चलिए ज़्यादा देर न करते हुए शुरू करते हैं संधारित्र चैप्टर। चैप्टर का नाम है संधारित्र मतलब कैपेसिटर। संधारित्र का सामान्य परिचय पढ़ लेते हैं। तो संधारित्र क्या होता है? दो विपरीत आवेश प्लेटों के मध्य परावैद्युत माध्यम में आवेश को संचित करने वाली तथा आवश्यकता पड़ने पर वितरित करने वाली युक्ति को संधारित्र कहते हैं। संधारित्र में मुक्त आवेश परावैद्युत माध्यम में संचित होता है। यहाँ पर ये लाइन आपको याद करने वाली है कि संधारित्र में जो आवेश होता है वो कौन से माध्यम में संचित होता है, तो ये होता है परावैद्युत माध्यम में। संधारित्र का मात्रक क्या है? फैराडे। संधारित्र का मात्रक क्या है? फैराड। संधारित्र सी का मान क्यू अपॉन बी होता है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखने वाली लाइन है, याद रखोगे आप तो बहुत अच्छा होगा आपके लिए। इससे संबंधित आंकिक प्रश्न कहें तो न्यूमेरिकल्स बनते हैं और ये आप याद रखेंगे तो न्यूमेरिकल इसी से होंगे। अगला है एक मिली फैराड बराबर कितना होता है, तो दस की पावर माइनस तीन। एक पीको फैराड बराबर होता है दस की पावर माइनस बारह। एक नैनो फैराड बराबर होता है दस की पावर माइनस नौ और एक माइक्रो फैराड बराबर होता है दस की पावर माइनस छः। ठीक है, अब देखो संधारित्र को जब हम श्रेणी में जोड़ते हैं, जब श्रेणी क्रम में एन संधारित्र जोड़े हों तो इनका तुल्य धारिता कितनी होती है, वन अपॉन सी बराबर one upon C one plus one upon C two. यहाँ थोड़ा सा आपको मैं बता देता हूँ कि संधार जिस प्रकार अगर प्रतिरोध दो प्रतिरोध हों ऐसे और वो अगर श्रेणी में जुड़ रहे हों और तुल्य इनका प्रतिरोध पूछा जाए, यदि इस प्रतिरोध का मान आर वन है और इस प्रतिरोध का मान आर टू है तो इन दोनों यहाँ से यहाँ तक का प्रतिरोध पूछा जाए तो ये होता है आर बराबर आर वन प्लस आर श्रेणी क्रम के लिए। ठीक है, और समांतर के लिए क्या होता है, तो अगर दो प्रतिरोध समांतर में हो इस प्रकार से, यदि दो प्रतिरोध समांतर में हो, एक प्रतिरोध यहाँ हो एक प्रतिरोध यहाँ हो, दोनों ऐसे समांतर में हो, तब तुल्य प्रतिरोध पूछा जाए तो ये प्रतिरोध होता है आर बराबर आर वन, दो प्रतिरोधों के लिए है ये सूत्र, R two upon R one plus R two. ठीक, यहाँ क्या होता है, जो प्रतिरोधों के लिए समांतर में सूत्र लगता है वही कैपेसिटरों के लिए श्रेणी में सूत्र लगता है। मतलब मैं ये कहना चाह रहा था कि अगर दो प्रतिरोध, दो जो कैपेसिटर हैं वो श्रेणी में जुड़े हों तो उनका जो तुल्य प्रतिरोध होगा वो क्या होगा, वो होगा वन अपॉन सी बराबर one upon C one plus one upon C two. ठीक, वही ये यहाँ पर लिखा है। यहाँ पर दो से ज़्यादा प्रतिरोध के लिए ये सूत्र है, दो प्रतिरोधों के लिए सूत्र ये होगा जो मैंने अभी आपके लिए लिखा। और श्रेणी में अगर प्रतिरोध जुड़े हैं, श्रेणी में प्रतिरोध नहीं, अगर श्रेणी में कैपेसिटर जुड़े हैं, ठीक, अगर मैं गलत बोल गया हूँ तो दोबारा बताता हूँ कि अगर दो या दो से ज़्यादा कैपेसिटेंस श्रेणी में जुड़े हैं तो उनके लिए सूत्र लगेगा ये ये जो यहाँ पर सूत्र दिया है, ठीक है। और अगर वो समांतर में जुड़े हैं तो उनके लिए सूत्र लगेगा ये ये वाला सूत्र। जैसा प्रतिरोध में श्रेणी में लगता था ठीक वैसा ही कैपेसिटर में समांतर में लगता है। आगे ये है देखो समांतर क्रम संयोजन। जब सी वन तथा सी टू मान के दो श्रेणी क्रम में कैपेसिटर संयोजित हों, मतलब जब सी वन और सी टू मान के दो कैपेसिटर श्रेणी में संयोजित हों, तब उनके लिए जो तुल्य कैपेसिटर होगा वो कितना होगा, वो होगा C one C two upon C one plus C two, ठीक है। ये समांतर में जब प्रतिरोध लगे होते हैं तो उनके लिए ऐसा होता है, यहाँ पर ठीक उसका विपरीत है, मतलब जो प्रतिरोधों के लिए समांतर में लगेगा वही सूत्र यहाँ पर कैपेसिटर के लिए श्रेणी में लगेगा। आगे देखिए, आगे देखते हैं संधारित्र हमेशा वोल्टेज परिवर्तन का विरोध करता है। ये वाली लाइन काफ़ी याद रखने योग्य है कि संधारित्र किसके परिवर्तन का विरोध करता है, तो संधारित्र हमेशा वोल्टेज परिवर्तन का विरोध करता है, जबकि कैपेसिटर जो होता है, कैपेसिटर नहीं, जबकि संधारित्र को ही कैपेसिटर कहते हैं, जबकि जो इंडक्टर होता है, प्रेरक जो होता है, वो धारा परिवर्तन का विरोध करता है। नोट करिए, ध्यान से लिखिए दोबारा इस लाइन को मैं जो बोल रहा हूँ, मैं बोल रहा हूँ कि संधारित्र वोल्टेज परिवर्तन का विरोध करता है, तो धारा परिवर्तन का विरोध कौन करता है, इंडक्टर। आई बराबर होता है C D V upon D T ampere. एक शुद्ध संधारित्र में ऊर्जा की खपत कितनी होती है, तो एक शुद्ध संधारित्र में ऊर्जा की खपत शून्य होती है। एक शुद्ध संधारित्र का शक्ति गुणांक भी शून्य होता है। ये डायरेक्ट बनने वाले प्रश्न है, ठीक है। एक संधारित्र में संचित ऊर्जा का मान कितना होता है, half C V square, screen पर आपको दिख रहा होगा। एक संधारित्र में संचित जो ऊर्जा होती है उसका मान कितना होता है, हाफ सी वी स्क्वायर, एक बटे दो सी we square करके भी याद कर सकते हैं, या फिर एक बटे दो क्यू वी, दो सूत्र हैं, एक बटे दो सी we square और या फिर एक बटे दो क्यू वी. क्यू यहाँ पर आवेश है, बी वोल्टेज है, सी धारिता है। एक शुद्ध संधारित्र का प्रतिरोध कितना होता है, अनंत। पूछा जाए एक शुद्ध संधारित्र का प्रतिरोध कितना होता है, तो वह होता है अनंत। आगे धारतीय प्रतिघात, ये वैसे तो एसी थ्योरी वाले चैप्टर में आएगा, लेकिन जब यहाँ पर कैपेसिटर पढ़ाया जा रहा है तो कैपेसिटर से रिलेटेड जो भी सूत्र या जो भी बात हो वो डिटेल में यहाँ पर बताई गई है। यही इस किताब की विशेषता है। तो धारतीय प्रतिघात एक्स सी बराबर क्या होता है, one upon omega C, one upon omega C. तो एक्स सी बराबर होता है one upon two pi F C, क्योंकि ओमेगा सी बराबर होता है, ओमेगा सी बराबर होता है टू पाई एफ सी। तो देखो यहाँ पर ओमेगा सी की जगह ही ये टू पाई एफ सी हो गया। मात्रा क्या है, ओम। पदार्थ का परावैद्युत स्थिरांक अथवा अपेक्षित वैद्युतशीलता ई आर, ई आर का मान बराबर कितना होता है, हाँ ई आर का मान कितना होता है, एप्सिलॉन अपॉन एप्सिलॉन not, ठीक है।
अपेक्षित विद्युतशीलता ई आर है, ई बराबर माध्यम में विद्युतशीलता है, वायु माध्यम में वैद्युतशीलता। पिछले वर्ष 2019 का जो एग्जाम हुआ था उसमें डायरेक्ट ही ये क्वेश्चन पूछा गया था, डायरेक्ट ये क्वेश्चन इसका मान पूछ लिया गया था और ये मेरा प्रश्न गलत हो गया था इसके मात्रक के कारण। केवल मात्रक मुझे याद नहीं रहा था, इसका मात्रक मैं भूल गया था, इस कारण ये मेरा प्रश्न गलत हो गया था। अब आप लोग याद गलत मत करना। एप्सिलॉन not का मात्र मान होता है eight point eight five four गुणा दस की पावर माइनस बारह फेराड पर मीटर। अपेक्षित वैद्युतशीलता का कोई मान नहीं होता, जहाँ भी अपेक्षित शब्द लग जाए और उसका अगर आपसे मात्रक पूछा जाए तो उसका कोई मात्रक नहीं होता है। संधारित्र की क्षमता अथवा धारता का, धारता की जो निर्भरता होती है वो किस किस पर करती है। अब देखो यहाँ पर कुछ राशि हैं और उनके मात्रक आपको दिए गए हैं। परम वैद्युतशीलता एप्सिलॉन not, इसका मात्रक क्या होता है? फैराड पर मीटर। निरपेक्ष विद्युतशीलता का मात्रक, ये मात्रक विहीन होती है। फ्लक्स का मात्रक होता है वेबर। वैद्युत तीव्रता का मात्रक होता है न्यूटन प्रति कूलाम। वैद्युत फ्लक्स घनत्व जिसको हम डी से प्रदर्शित करते हैं, इसका मात्रक होता है कूलाम प्रति मीटर स्क्वायर। धारता का मात्रक क्या होता है? फैराड। अब अगले पेज पर चलते हैं। संधारित्र सी प्लेटों के क्षेत्रफल ए के समानुपाती होता है। जैसे हम जब प्रतिरोध वाला चैप्टर पढ़ रहे तो प्रतिरोध में था कि प्रतिरोध लंबाई के समानुपाती होता है, ठीक उसी प्रकार इसी में भी है कि जो कैपेसिटर होता है वो क्षेत्रफल के समानुपाती होता है, संधारित्र सी के बीच की दूरी के विलोमानुपाती होता है। ठीक है, तो जो कैपेसिटर है वो प्लेटों के क्षेत्रफल के समानुपाती तथा उनके बीच की दूरी के विलोमानुपाती होता है। संधारित्र सी के बीच माध्यम ई के प्रत्यक्ष समानुपाती होता है। माध्यम जो भी हो उनके बीच में भरा हुआ, मैं यहाँ ऐसे बता देता हूँ कि अगर ये दो प्लेटें हैं, ये दो प्लेटें हैं, मेरी ड्राइंग ज़्यादा अच्छी नहीं है, ये दो प्लेटें हैं, तो इसका जो क्षेत्रफल होगा उसको ए से प्रदर्शित करते हैं, इनकी बीच की दूरी जो है उसको डी से प्रदर्शित करते हैं, और उनके बीच में कोई ना कोई माध्यम भरा होगा तो उसके भी प्रत्यक्ष समानुपाती होता है क्या? कैपेसिटर, कैपेसिटेंस। ठीक है, उसके बाद संधारित्र सी बराबर होता है, यहाँ पर यह है संधारित्र सी बराबर होता है एप्सिलॉन, ये क्या बताया मैंने इसको, इसको बताया भूल गया मैं, इस प्रतीक चिन्ह को क्या कहते हैं, हो जाता है कई बार जो दिमाग में हो वो फ्लैश हो जाता है, फिर आप याद कर लेना इसको। ये होता है ए बाई डी सी बराबर एप्सिलॉन, हाँ इसको बोलते हैं epsilon, epsilon naught epsilon R A by D F. संधारित्र के चारों ओर का माध्यम बदल जाने पर धारिता सी का मान भी बदल जाता है कि अगर संधारित्र के चारों ओर जो माध्यम है वह बदल जाए तो कैपेसिटर का भी मान बदल जाएगा। संधारित्र का प्रयोग कहाँ कहाँ करते हैं तो शक्ति गुणक संशोधन में, ये सबसे ज़्यादा जरूरी इसका एप्लीकेशन है कि संधारित्र का प्रयोग हम कहाँ पर करते हैं शक्ति गुणक संशोधन में, जैसे औद्योगिक आपूर्ति लाइन में, सोडियम वेपर लैंप में, मरकरी वेपर लैंप में। सिंगल फेज एसी मोटर को स्वचालित बनाने में, जो आप घरों में मोटर प्रयोग करते हैं, छत पे लगने वाला पंखा, उसमें भी कैपेसिटर लगा होता है। उसका कारण यही है कि उस जो सिंगल फेज मोटर है उसको सेल्फ स्टार्ट बना दे। आप जब मोटर वाले चैप्टर पढ़ेंगे तो वहाँ देखेंगे कि थ्री फेज और सिंगल फेज मोटरों में थ्री फेज मोटर ऑटोमेटिक मतलब सेल्फ स्टार्ट होती हैं, जबकि सिंगल फेज मोटरों को सेल्फ स्टार्ट बनाना पड़ता है और बनाने के लिए जो युक्ति हम प्रयोग में लेते हैं उसको कहते हैं संधारित्र।
प्रत्यावर्ती सेतु को संतुलित करने में, इलेक्ट्रॉनिक परिपथ में फ़िल्टर के क्षेत्र में वोल्टेज नियामक को श्रेष्ठ बनाने में, मतलब वोल्टेज रेगुलेशन को सही करने में। संधारित्र में जो प्रवाहित होती है धारा, वह क्या होती है? आई सी बराबर बी अपॉन एक्स सी। देखो आई बराबर होता है B upon R, B upon R, ठीक उसी प्रकार यहाँ पर आई की जगह आई सी हो गया और आर की जगह क्या हो गया? एक्स सी। तो आई सी बराबर होता है two pi F C B ampere. एक शुद्ध संधारित्र में धारा वोल्टेज से 90 डिग्री आगे रहती है। ये वाली लाइन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक शुद्ध संधारित्र में धारा क्या रहती है? वोल्टेज से 90 डिग्री आगे रहती है। ये वाली लाइन, एक शुद्ध संधारित्र में धारा वोल्टेज से कितने डिग्री आगे रहती है? तो शुद्ध संधारित्र में जो धारा होती है वो वोल्टेज से 90 डिग्री आगे रहती है। शुद्ध संधारित्र में पी पावर कितनी होती है? तो बी आई कॉस फाई। शुद्ध संधारित्र में जो पावर होती है वह कितनी होती है? B I cos phi. P बराबर बी आई कॉस फाई। चूँकि फाई का मान 90 डिग्री हो जाता है यहाँ पर, ठीक है। अभी आपको मैंने क्या याद कराया कि शुद्ध संधारित्र में धारा जो होती है, धारा मतलब आई वोल्टेज से कितने डिग्री आगे होती है? तो 90 डिग्री आगे होती है। अब चूँकि कॉस फाई का मान जब जीरो रखेंगे तो पी बराबर कितनी हो जाएगी? जीरो वाट। अर्थात शुद्ध संधारित्र में शक्ति हानियाँ नहीं होती। अगला देखेंगे परावैद्युत हानियाँ। परावैद्युत हानियों के लिए सूत्र क्या होता है? परावैद्युत हानियाँ epsilon R A F upon T B square tan lambda इसको बोलते हैं, जहाँ तक मैं सही हूँ। तो परावैद्युत हानि वोल्टता के वर्ग के समानुपाती होती हैं। कई बार यही प्रश्न पूछा जाएगा आपसे कि परावैद्युत हानि जो होती है वोल्टता के कैसे समानुपाती होती हैं, तो वर्ग में समानुपाती या तृतीय घात के समानुपाती ये पूछा जाएगा, तो वहाँ आप याद रखेंगे कि वर्ग के समानुपाती होती हैं। परावैद्युत हानि एफ के समानुपाती होती है, मतलब जो फ्रिक्वेंसी होती है उसके समानुपाती होती है। आगे पढ़ेंगे, समांतर प्लेटों के बीच विद्युत धारिता कितनी होती है? देखो समांतर प्लेटों के बीच विद्युत धारिता, यही सूत्र दोबारा रिपीट किया गया है। सी बराबर epsilon naught A by D, और सी बराबर एप्सिलॉन not नहीं है, वो एप्सिलॉन है। एप्सिलॉन का मान होता है एप्सिलॉन not epsilon R, तो वही एप्सिलॉन की जगह पर यहाँ पर एप्सिलॉन not epsilon R रख दिया गया है और ए बाई डी फेराड। एक से अधिक बहुत से आसान परावैद्युत माध्यम वाले संधारित्र की धारिता क्या होगी? जब एक से अधिक माध्यम उसके बीच हो तो उसकी धारिता के लिए सूत्र ये है, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट सूत्र है, वैसे ये जेई में ज़्यादा पूछा जाता है। आपका एग्जाम अगर बहुत ज़्यादा टफ बनता है तब वहाँ पर ये सूत्र पूछा जाएगा। संधारित्र के आवेशन के लिए समीकरण मतलब चार्जिंग इक्वेशन ऑफ कैपेसिटर। जब कैपेसिटर चार्ज होता है तो उसमें एक इक्वेशन बनती है, वही इक्वेशन यहाँ पर दी गई है। इक्वेशन क्या है, मतलब समीकरण क्या है, ये है समीकरण। अब तात्क्षणिक आवेशकारी धारा का समीकरण क्या है, तो ये है। तात्क्षणिक वोल्टता, वोल्टता के लिए समीकरण ये है। संधारित्र के विसर्जन मतलब जब चार्जिंग इक्वेशन है तो डिस्चार्जिंग इक्वेशन भी होगी, मतलब जब आप कैपेसिटर चार्ज होने के बाद डिस्चार्ज होगा उसकी एक इक्वेशन है, वह ये दी गई है।
तत्क्षणिक विसर्जनकारी वोल्टता का समीकरण ये दे दिया यहाँ पर, ठीक है। समय स्थिरांक का मात्रक क्या होता है? तो सेकंड होता है, ये कई बार पूछ लिया जाता है। आरसी परिपथ का समय स्थिरांक टी बराबर कितना होता है? आरसी होता है। देखो आरसी परिपथ है तो उसका समय स्थिरांक भी क्या होगा? आरसी ही होगा। अब अगले पेज पर चलते हैं। हाँ तो इस चैप्टर की थ्योरी कंप्लीट हुई। अब हम इसके क्वेश्चन करते हैं। जब दो संधारित्र आपस में श्रेणी क्रम में जोड़े जाएँ तो उनका मान क्या होगा? भैया जब दो संधारित्र श्रेणी क्रम में जोड़े जाएँगे तो उनका मान घटेगा, क्योंकि जब दो प्रतिरोध श्रेणी क्रम में जोड़े जाते हैं तो उनका प्रतिरोध बढ़ता है और यहाँ पर प्रतिरोध का जस्ट उल्टा होगा, मतलब उनका मान क्या होगा? घटता है। अगला देखो, एक अच्छे कुचालक का अपव्यय कारक किस श्रेणी का है? एक अच्छे कुचालक का जो अपव्यय कारक होता है वो कितना होता है? Zero point triple zero two. आगे देखेंगे, एक उच्च प्रेरक परिपथ में निम्न धारिता जोड़ते हैं तो क्या होगा? शक्ति गुणक बढ़ जाएगा। क्या हो जाएगा? शक्ति गुणक बढ़ जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, निम्न पदार्थ में किसका परावैद्युत स्थिरांक सबसे अधिक है? परावैद्युत स्थिरांक सबसे अधिक होता है सिरेमिक का। निम्नलिखित पदार्थों में सबसे अधिक परावैद्युत स्थिरांक सिरेमिक पदार्थ का होता है। अगला देखेंगे, अगला प्रश्न, जब उच्च आवृत्ति परिपथ के लिए कौन से संधारित्र पसंदीदा हैं? उच्च आवृत्ति परिपथ जहाँ होते हैं वहाँ संधारित्र का यूज किया जाता है और संधारित्र विभिन्न प्रकार के होते हैं, तो कौन से संधारित्र का प्रयोग किया जाता है? यहाँ पर करते हैं उच्च आवृत्ति परिपथ में अभ्रक संधारित्र। कौन से संधारित्र? अभ्रक संधारित्र, ठीक है। परावैद्युत सामर्थ्य की इकाई क्या है? देखो परावैद्युत सामर्थ्य की इकाई होती है वोल्ट प्रति मीटर। क्या होती है? वोल्ट प्रति मीटर। परावैद्युत सामर्थ्य की इकाई वोल्ट मीटर होती है। वह अधिकतम वोल्टेज जिस पर किसी विद्युत रोधी पदार्थ को दी जाए और वह विद्युत रोधी पदार्थ उस विभव को बिना भंजन के सहन कर ले, वह कहलाता है परावैद्युत सामर्थ्य। यदि पंद्रह म्यू एफ के तीन संधारित्र श्रेणी क्रम में जुड़े हैं तो उनका तुल्य धारिता क्या होगी? जुड़े काय में है श्रेणी क्रम में, एक ये है, दूसरा ये, हाँ एक ये है और तीसरा हमने यहाँ कर दिया, ठीक है। अगर इसको सी वन मान लिया जाए, इसको सी टू मान लिया जाए, इसको सी थ्री मान लिया जाए, तो ये श्रेणी में है, प्रतिरोधों के समांतर वाला जो सूत्र है वो यहाँ पर लगेगा। तो कैसे क्या लगेगा? One upon C one plus one upon C two plus one upon C three, ये वाला सूत्र लगेगा। यहाँ पर डिटेल में करके दिखाया है ये देखो, ये सूत्र लग, लग गया one upon C one, one upon C two, one upon C three. तीनों के मान जब रखे तो कितना आया ऊपर, जब नीचे सब एक जैसी संख्या होती है तो नीचे वाली संख्या को एक बार लिख देते हैं, ऊपर वाली सब संख्या को जोड़ देते हैं। क्योंकि हमें सी का मान ज्ञात करना है, ना कि C one upon C one का, तो पंद्रह ऊपर जाएँगे और तीन आएँगे नीचे, तीन से जब पंद्रह को भाग देंगे तो उत्तर आएगा पाँच। परम वैद्युतशीलता का मात्रक क्या होता है? फेराड प्रति मीटर। परम वैद्युतशीलता का मात्रक होता है फेराड प्रति मीटर। संधारित्र में शक्ति गुणांक का मान कितना होता है? संधारित्र में जो शक्ति गुणांक का मान होता है वो शून्य अग्रगामी। कितना होता है? शून्य अग्रगामी।
अगले पेज पर चलते हैं। अगला पेज है 0.4 संधारित्र के पार विभवांतर का मान चार वोल्ट है, उसमें संग्रहित आवेश की मात्रा क्या होगी? आवेश की मात्रा पूछी है, यहाँ पर सूत्र लगेगा ये वाला, Q बराबर सी वी, ठीक है। Q का मान यहाँ पर दे रखा है और B का मान दे रखा है, ठीक है। तो देखो C का मान दे रखा है और B का मान दे रखा है, Q यहाँ से पूछा है हमसे, तो दोनों की गुणा कर देंगे। जब ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फोर की गुणा चार से करेंगे तो कितना आएगा, ज़ीरो पॉइंट सोलह कूलाम। अगला प्रश्न, संधारित्र की आंतरिक परितृप्तता के लिए सामान्यतः किसे जिम्मेदार माना जाता है? तो वहाँ मतलब आंतरिक परितृप्तता मतलब उसको इंटरनली जो हीट होती है उसके लिए लीकेज प्रतिरोध को। समान रेटिंग के लिए निम्नलिखित में से किस संधारित्र की विमाएँ सबसे छोटी होंगी? मतलब अगर समान रेटिंग का है तो सबसे छोटा संधारित्र कौन सा होगा? सिरेमिक संधारित्र जो होता है वो आकार में सबसे छोटे संधारित्र होते हैं। सामान्यतः एक विद्युत अपघट संधारित्र क्या प्रदान करने के लिए बना होता है? तो ये बना होता है धारिता का उच्च मान। क्या प्रदान करने के लिए? धारिता का उच्च मान। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न क्या है? तो अगला प्रश्न है अधिक वितरण धारिता वाली कुंडली में क्या होता है? तो अधिक वितरण धारिता वाली जो कुंडली होती है उसमें होता है उच्च अनुनाद। क्या होता है? उच्च अनुनाद। अगला प्रश्न, स्टेटर वाइंडिंग और मोटर फ्रेम के बीच मेगा ओम मीटर का पाठ्यांक शून्य होगा तथा ओम इंगित करता है, क्या इंगित करता है? भूसंपर्क। क्या इंगित करता है? भूसंपर्क। अगला है, एक आरसी परिपथ में सी के आर पार वोल्टता परिपथ को बी वोल्ट डीसी पर चा-, चालू करते ही बढ़ने लगती है, तदनुसार सी के पार वोल्टता बढ़ोतरी की दर परिपथ स्विच बंद करते ही कितनी हो जाएगी? दोबारा समझो क्वेश्चन को। यदि कोई आरसी सर्किट है और सी के आर पार जो वोल्टता है परिपथ, परिपथ को बी वोल्टेज डीसी पर चालू करने के बाद तुरंत ही क्या होती है, बढ़ने लगती है। सी के आर पार जो वोल्टता बढ़ोतरी की दर है वो परिपथ स्विच करने के बाद कितनी हो जाएगी? तो ये कितनी हो जाएगी? हो जाएगी बी अपॉन आर सी। कितनी हो जाएगी? बी अपॉन आर सी. अगला, निम्नलिखित में से कौन सा श्रृंखला आरसी परिपथ के लिए कालांक को व्यक्त करता है? कालांक मतलब समय स्थिरांक, तो कौन सा है? आरसी। आरसी वाले के लिए आरसी ही होता है। अगला देखिए, परिपथ वोल्टता में परिवर्तन का विरोध कौन करता है? जब हम इसकी थ्योरी पढ़ रहे थे तब मैंने वहाँ पर बताया कि वोल्टता परिवर्तन का विरोध क्या करता है, धारिता, और करंट परिवर्तन का विरोध क्या करता है, प्रेरक। अगला है फैराडे किसकी यूनिट है? संधारित्र की। हम सभी जानते हैं फैराडे किसकी यूनिट है, संधारित्र की। अगला देखेंगे, समांतर प्लेट वाले संधारित्र में प्लेटों के बीच तेल में डूबा कागज रख दिया जाता है तो प्लेटों के बीच विभवांतर का मान क्या हो जाएगा? प्लेटों के बीच विभवांतर का मान जो है वह घट जाएगा। ए से बी के बीच विद्युत क्षेत्र ज्ञात करना है। ए से बी के बीच विद्युत क्षेत्र ज्ञात करना है। ये वाला प्रश्न जो है आप ही को करना है समझ के और मुझे बताना है, ठीक है। आगे देखते हैं धारिता के प्रकार। यहाँ पर ये दिया है धारिता के प्र-, धारिता प्रकार के ट्रांसड्यूसर में फ्रीजिंग प्रभाव को कम करने के लिए क्या किया जाता है? तो फ्रीजिंग प्रभाव को कम करने के लिए क्या करते हैं, एक गार्ड रिंग प्रदान कर दिया जाता है। क्या लगाया जाता है? फ्रीजिंग प्रभाव अगर कहीं पर हो तो उसमें क्या करते हैं, गार्ड रिंग लगा देते हैं और उसको भू विभव पर रखा जाता है, ठीक है।
उच्च आवृत्ति परिपथ में किस कैपेसिटर को प्राथमिकता दी जाती है? तो यहाँ पर दी जाती है अभ्रक कैपेसिटर। दोबारा पूछ लिया गया यही प्रश्न। एक कैपेसिटर में दो होते हैं, क्या होते हैं? दो। परावैद्युत द्वारा पृथक चालक होते हैं, दो। मैंने बताया था ये ऐसे करके, एक चालक ये होगा, एक चालक ये होगा, इसके बीच में परावैद्युत पदार्थ भर जाएगा, भर दिया जाएगा, वही ये पूछा है यहाँ पर, ठीक है। अगला है कैपेसिटर में परावैद्युत ब्रेकडाउन के दौरान क्या होता है? प्लेट के बीच स्थायी चालन स्थापित हो जाता है। मतलब ब्रेकडाउन होना का मतलब होता है कि बीच में चालन स्थापित हो गया। अगला देखिए, कैपेसिटर के परावैद्युत ब्रेकडाउन के दौरान प्लेट के बीच स्थायी चालक पथ स्थापित हो जाता है। फिर है प्रेरक तो चैप्टर, कैपेसिटर वाला जो चैप्टर था वो हमने कर लिया। अब इंडक्टर चैप्टर है जिसको इंडक्टेंस कहते हैं। सामान्य परिचय इसका है, जब प्रेरक एल श्रेणी क्रम में संयोजित हो, आर एल सी तीनों सर्किट के क्या है, एलिमेंट है। तो हमने आर के बारे में जान लिया, सी के बारे में जान लिया, अब एल के बारे में जानते हैं। अगर एल श्रेणी क्रम में संयोजित हो और टोटल एल पूछा जाए तो कैसे निकालेंगे? एल बराबर होता है L one L two L T three. जैसे प्रतिरोध में एल मतलब अगर श्रेणी में क्रम में संयोजित होते थे प्रतिरोध तो वहाँ पर क्या लिखते थे, आर बराबर R one plus R two, वैसे ही ठीक सेम है उसी का, सिर्फ कैपेसिटर में उल्टा है, बाकी इसमें सेम है। अगला देखो, जब प्रेरक समांतर क्रम में जुड़े होते हैं तो जैसे प्रतिरोध समांतर में जुड़े हुए होते थे वैसे ही इसको भी वैसे ही है। शुद्ध प्रेरक में ऊर्जा की खपत नहीं होती है, शुद्ध प्रेरक जो होता है उसमें ऊर्जा की खपत नहीं होती है। पी बराबर होता है बी आई कॉस पाई, तो पी बराबर जीरो होगा क्योंकि वोल्टेज और धारा के बीच में एंगल जो होता है वो नब्बे अंश होता है और इस केस में धारा वोल्टेज से नब्बे डिग्री पीछे रहती है, यहाँ पर दिया है। जबकि कैपेसिटर के केस में क्या था, धारा वोल्टेज से नब्बे डिग्री आगे थी। शुद्ध प्रेरक परिपथ का शक्ति गुणांक पावर फैक्टर कितना होता है, शून्य। शुद्ध प्रेरक में धारा वोल्टेज से नब्बे डिग्री पश्चिगामी होती है, मैंने बताया। प्रेरक में जो संचित ऊर्जा होती है वह कितनी होती है, हाफ सी वी स्क्वायर, ये किसकी है, संधारित्र की। और जो प्रेरक में संचित ऊर्जा होगी वह कितनी होती है, ई बराबर हाफ एल आई स्क्वायर. प्रेरक में संचित ऊर्जा चुंबकीय क्षेत्र में होती है, जबकि कैपेसिटर में संचित ऊर्जा काय में होती है, आप बताएँगे कमेंट करके। प्रेरक का मात्रक क्या होता है, हेनरी। प्रेरक हमेशा धारा परिवर्तन का विरोध करता है, काय का विरोध करता है, धारा परिवर्तन का, ठीक है। इसके लिए V बराबर होता है L D I D T. कुंडलियों का पारस्परिक युग्मन, पारस्परिक युग्मन से संबंधित क्वेश्चन तो आपके एग्जाम में बहुत कम बनते हैं, फिर भी आप देख लीजिए। यहाँ पर देखो, पारस्परिक युग्मन दो प्रकार का होता है, श्रेणी युग्मन ऐसे और समांतर युग्मन ये। आगे देखो, कुंडलियों के बीच युग्मन गुणांक, इससे संबंधित प्रश्न पूछ लिया जाता है। एम बराबर होता है K under root L one L two. फिर फैराडे के दोनों चुंबकीय प्रेरण वाले नियम है। प्रथम नियम है, जब किसी कुंडली या परिपथ से बंद ग्रंथित चुंबकीय फ्लक्स परिवर्तन होता है तो उसमें एक वैद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है, इसे ई से प्रदर्शित करते हैं। द्वितीय नियम है, प्रेरित विद्युत वाहक बल का परिमाण परिपथ से बंद चुंबकीय फ्लक्स फाई की दर के समानुपाती होता है। ये सूत्र है ये वाला, इसमें जो माइनस चिन्ह है वो लेंज के नियम को दर्शाता है।
लेंज का नियम क्या होता है? प्रेरित धारा सदैव उसका विरोध करती है जिसके कारण वह स्वयं उत्पन्न होती है। ठीक, अब देखो कुछ राशियाँ हैं यहाँ पर, उनके मात्रक हैं। परम चुंबकशीलता का मात्रक होता है हेनरी पर मीटर, इसको हम प्रदर्शित करते हैं म्यू नॉट से। निरपेक्ष चुंबकशीलता मात्रक वहीन होती है, मैंने कहा जहाँ निरपेक्ष शब्द आ जाए वह उसका कोई मात्रक नहीं होता। चुंबकीय क्षेत्र सामर्थ्य का मात्रक होता है एम्पियर प्रति मीटर या ऑर्स्टेड। ऑर्स्टेड ने इसकी खोज की थी, इसीलिए उनको समर्पित इसका मात्रक का नाम रख दिया है ऑर्स्टेड। फ्लक्स घनत्व का मात्रक होता है वेबर पर मीटर स्क्वायर या फिर टेस्ला। चुंबकीय तीव्रता आई का मात्रक होता है वेबर पर मीटर। चुंबकीय प्रवृत्ति का मात्रक होता है हेनरी प्रति मीटर। फिर प्रतिष्ठम का मात्रक होता है एम्पियर टर्न प्रति वेबर या हेनरी। परिवेशता का मात्रक होता है वेबर पर एम्पियर टर्न। अगला है प्रेरित विद्युत वाहक बल के समीकरण में माइनस बी आई चिन्ह विद्युत बल की दिशा को प्रदर्शित करता है। फैराडे के द्वितीय नियम को ही लेंज का नियम कहते हैं, ध्यान रखेंगे। फैराडे का जो दूसरा नियम है उसी को हम लेंज का नियम कहेंगे। लेंज का नियम ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत पर आधारित है। कई बार यही प्रश्न पूछ लिया जाएगा कि लेंज का नियम किस नियम पर आधारित है, तो ऊर्जा संरक्षण का जो नियम है उस पर आधारित है। फैराडे के नियम के आधार पर डीसी मोटर, डीसी जनरेटर और ट्रांसफार्मर का निर्माण हुआ है। फैराडे का नियम बैटरी तथा विद्युत ताप युग्म को छोड़कर सभी जनन स्रोतों, मतलब जो भी जनरेटिंग सोर्स हैं उनमें सब में लागू होता है। अगला है विद्युत वाहक बल तीन विधियों द्वारा उत्पन्न किया जाता है, एक रासायनिक विधि द्वारा, ताप ताप युग्मन विधि द्वारा और विद्युत चुंबकीय प्रेरण द्वारा। गतिज प्रेरण विद्युत वाहक बल का समीकरण क्या होता है? ई बी बराबर B L B sine theta. यहाँ पर ये है ई बी बराबर B L B sine theta. B क्या है? चुंबकीय फ्लक्स घनत्व। एल क्या है? चालक तार की लंबाई। और बी है यू बी वाला बी, चालक का वेग। क्यू है चुंबकीय क्षेत्र की दिशा तथा चालक के वेग की दिशा के बीच बना कोण। और प्रेरित विद्युत वाहक बल का अधिकतम मान कितने डिग्री पर होता है? तो ये होता है नब्बे अंश पर, क्योंकि बी एल बी थीटा बराबर अगर नब्बे अंश रख देंगे तो उसका अधिकतम मान, और न्यूनतम मान कितने अंश पर होगा? जीरो डिग्री पर। अगला देखेंगे ई एस का मान minus L D I upon D T, ठीक है। हाँ, पारस्परिक प्रेरित विद्युत वाहक बल का समीकरण ई एम बराबर M D Y D T. स्वप्रेरक एल बराबर होता है N D phi upon D N D phi by I, henry होता है, ठीक है। स्वप्रेरक का अनुमात्रक क्या है? वेबर टन पर एम्पियर या फिर हेनरी। देखो ये क्लास मैंने यहाँ तक आपको करा दी है, कुछ थोड़ी इंटरनली इशू हैं आज, इस कारण मैं पूरी इस दूसरे चैप्टर को पूरा रिकॉर्ड नहीं कर पा रहा हूँ। हो सकता है कि आज शाम को इस चैप्टर को दोबारा, खाली इसी चैप्टर को जो इंडक्टर वाला चैप्टर है उसकी वीडियो रिकॉर्ड करके आपके लिए इस चैनल पर प्रोवाइड करा दूंगा। और आज आपसे जो वादा पूरा किया था कि दोनों दो दो चैप्टर तो कम से कम डेली रिकॉर्ड करके डालूंगा, वो वादा कहीं ना कहीं थोड़ा सा मुझसे टूटा है, उसके लिए क्षमा करिए। बाकी मिलते रहेंगे इसी प्रकार की और वीडियो में, तब तक के लिए बने रहिए चैनल के साथ। जय हिंद, जय भारत।
कंप्लीट हो गया।
कैपेसिटर। अब हम चैप्टर करेंगे इंडक्टर। इंडक्टर की पहले थ्योरी, उसके बाद क्वेश्चन बताइए आपको। तो चैप्टर का नाम है प्रेरक। तो शुरू करते हैं। जब प्रेरक एल श्रेणी क्रम में संयोजित हो तो उनके बीच तुल्य प्रेरक, मतलब अगर श्रेणी क्रम में संयोजित हैं तो टोटल एल एल टी बराबर होगा L one plus L two plus L three, मतलब सेम वैसे ही जोड़ देना है जैसे हम प्रतिरोध को श्रेणी क्रम में जोड़ते थे और जैसे प्रतिरोध को समांतर में जोड़ते थे, ठीक वैसे ही इंडक्टर को प्रतिरोध के सेम ही जोड़ते हैं। सेम अंतर है तो कैपेसिटर में अंतर है। फिर देखो अगली लाइन है, शुद्ध प्रेरक में प्योर पावर की खपत नहीं होती, मतलब प्योर इंडक्टर ऊर्जा खपत नहीं करता है। तो पी बराबर कितना होता है, बी आई कॉस फाई और बी आई कॉस फाई, यहाँ पर फिर लिखा है वही बी आई कॉस फाई। हाँ एक चीज़ है यहाँ पर, यहाँ पर वोल्टेज क्या होता है, धारा से 90 डिग्री आगे होता है, जबकि कैपेसिटर के केस में धारा से 90 डिग्री पीछे होता है क्या वोल्टेज, यहाँ पर वोल्टेज धारा से 90 डिग्री आगे होता है। और दोनों के बीच में वोल्टेज और करंट के बीच में जो फेज एंगल होता है वो कितना होता है, 90 अंश। एक शुद्ध प्रेरक का पावर फैक्टर कितना होता है, शून्य होता है। एक प्रेरक में धारा और वोल्टेज, धारा वोल्टेज से 90 डिग्री पश्चिगामी होती है। या कहें तो दूसरी लाइन ऐसे भी बन सकती है कि एक शुद्ध प्रेरक में वोल्टेज धारा से 90 डिग्री आगे होता है। ठीक है, बात एक ही है, क्या कैसे भी लो। अब प्रेरक में जो ऊर्जा संग्रह स्टोर होती है वो कितनी होती है, ई बराबर half L I square joule. प्रेरक में संचित ऊर्जा चुंबकीय क्षेत्र के रूप में होती है। किसके रूप में होती है, चुंबकीय क्षेत्र के रूप में। प्रेरक का मात्रक कितना होता है, हेनरी। प्रेरक हमेशा धारा परिवर्तन का विरोध करता है। जब हम कैपेसिटर पढ़ रहे थे तो वो कैपेसिटर क्या करता था, वोल्टेज परिवर्तन का विरोध करता था सर्किट में, जबकि ये इंडक्टर जो है सर्किट में धारा परिवर्तन का विरोध करता है। तो इसके लिए वोल्टेज बी बराबर होता है L D I upon D T. अब कुंडलियों का पारस्परिक युग्मन, वैसे ये आपके एग्जाम में पूछा नहीं जाता है, लेकिन फिर भी आप जान लीजिए कुंडलियों का जो पारस्परिक युग्मन होता है वो कैसे होता है। एल इक्विवेलेंट बराबर होता है L one L two plus two plus minus M. ठीक है, अच्छा सहयोगी श्रेणी युग्मन होगा तो ये होगा और विरोधी क्षेत्र युग्मन होगा तो ये होगा। ये बहुत कम पूछा जाता है, ये जेई के एग्जाम में ज़्यादा पूछा जाता है। ठीक है, कुंडलियों का समांतर युग्मन ये आप अगर याद नहीं करेंगे तब भी चलेगा। आगे देख लीजिए, इसीलिए मैं इसको छोड़ दे रहा हूँ। अभी तक इससे संबंधित कोई भी प्रश्न एग्जाम में नहीं बना। इससे संबंधित प्रश्न बनता है, देखो एल वन व एल टू का जो स्वप्रेरक है एम, उनके बीच पारस्परिक प्रेरक है, तो कुंडलियों के बीच जो युग्मन गुणांक होगा एम बराबर क्या होता है, K L one upon L K under root L one L two. Faraday के दो चुंबकीय प्रेरण संबंधी नियम है, वह नियम यहाँ पर दिए गए हैं। फैराडे का प्रथम नियम है कि जब किसी कुंडली या परिपथ से बंद चुंबकीय फ्लक्स परिवर्तित होता है तो उसमें एक विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है, इसको हम ई से प्रदर्शित करते हैं। फैराडे का द्वितीय नियम है कि प्रेरित विद्युत वाहक बल का परिमाण परिपथ से बंद चुंबकीय फ्लक्स परिवर्तन फाई की दर के समानुपाती होता है, ये है। और इसका गणितीय रूप ये है ई बराबर minus L D phi upon D T volt. इसमें माइनस जो चिन्ह है वो लेंज के नियम को प्रदर्शित करता है। यहाँ पर एन क्या है, कुंडली में वर्तों की, वर्त मतलब टर्न की संख्या, फ्लक्स।
ये और डी टी है फ्लक्स परिवर्तन की दर। लेंज का नियम प्रेरित धारा सदैव उसका विरोध करती है, जिसके कारण वह स्वयं उत्पन्न होती है। कई बार यही लाइन पूछ ली जाती है, ये लाइन लिख के आ जाएगी, पूछा जाएगा ये स्टेटमेंट कौन से नियम का है, कि प्रेरित धारा सदैव उसका विरोध करेगी, जिसके कारण वह स्वयं उत्पन्न होगी। ठीक है, ये इसका गणितीय रूप है। आगे देखेंगे, कुछ यहाँ पर राशियाँ दी गई हैं और उनके मात्रक। परम चुंबकशीलता जिसको हम म्यू नॉट से प्रदर्शित करते हैं, इसका मात्रक होता है हेनरी पर मीटर। निरपेक्ष चुंबकशीलता मात्रक विहीन होती है, म्यू आर से इसे प्रदर्शित करते हैं। चुंबकीय क्षेत्र सामर्थ्य एच का मात्रक होता है एम्पियर प्रति मीटर या फिर ऑर्स्टेड। फ्लक्स घनत्व का मात्रक होता है वेबर प्रति मीटर स्क्वायर या फिर टेस्ला। चुंबकीय तीव्रता का मात्रक होता है वेबर प्रति मीटर स्क्वायर। चुंबकीय प्रवृत्ति का मात्रक क्या है? हेनरी प्रति मीटर। प्रति स्तंभ का मात्रक क्या है? एम्पियर टन प्रति वेबर या हेनरी। प्रवेशता का मात्रक होता है वेबर पर एम्पियर टन। अगले पेज पर चलते हैं, अगला पेज देखते हैं। अगला पेज है प्रेरित विद्युत वाहक बल के समीकरण में माइनस चिन्ह विद्युत वाहक बल की दिशा प्रदर्शित करता है। ठीक है, फैराडे के द्वितीय नियम को ही लेंज का नियम कहते हैं। लेंज का नियम ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत पर आधारित है। फैराडे के नियम के आधार पर ही डीसी मोटर, डीसी जनरेटर तथा ट्रांसफार्मर का निर्माण हुआ है। फैराडे का नियम बैटरी तथा वोल्टेज, बैटरी तथा विद्युत ताप युग्म को छोड़कर सभी जनित स्रोतों पर लागू होता है। जो फैराडे का नियम है वो बैटरी और विद्युत ताप युग्म को छोड़कर सभी जो बिजली पैदा करने वाले स्रोत होते हैं उन पर लागू होता है। विद्युत वाहक बल तीन विधियों द्वारा उत्पन्न किया जाता है। वह तीन विधियां कौन कौन सी हैं? रासायनिक क्रिया, ताप युग्मन विधि और विद्युतीय चुंबकीय विधि। गतिज प्रेरित विद्युत वाहक बल का समीकरण क्या होता है? कई बार यही पूछ लिया जाता है। ई बी बराबर होता है B L B sine theta. कैसे आया, क्यों आया, ये आपके एग्जाम में नहीं पूछा जाता है, ना ही आपका पेपर डिस्क्रिप्टिव है। ठीक है, वहाँ सिर्फ आपको चीज़ें याद ही करनी है। तो याद करने वाली ये है, बी बराबर होता है चुंबकीय फ्लक्स घनत्व, एल बराबर चालक क्षेत्र की लंबाई और बी you we वाला जो बी है, वी बराबर होता है चालक का वेग। क्यू क्या है? चुंबकीय क्षेत्र की दिशा तथा चालक के वेग की दिशा के बीच का कोण। प्रेरित विद्युत वाहक बल का मान अधिकतम कब होगा? जब थीटा 90 डिग्री होगा। ई बी बराबर बी एल बी अधिकतम होगा जब थीटा का मान 90 डिग्री होगा। ठीक है, प्रेरित विद्युत वाहक बल का न्यूनतम मान कितने पर होता है? जीरो डिग्री पर। स्वप्रेरित विद्युत वाहक बल का समीकरण क्या होता है? ई एस बराबर minus L D Y upon D T. ठीक है, पारस्परिक विद्युत वाहक बल का समीकरण है ई एम बराबर M D I upon D T. आगे देखेंगे, चुंबकीय वाहक बल एम एम एफ का मान एन आई होता है। एम एम एफ और फ्लक्स में संबंध निम्न है। क्या है? देखो, फ्लक्स जैसे विद्युतीय सर्किट में धारा होती है वैसे ही यहाँ पर फ्लक्स होता है। ठीक है, तो ये क्या होता है? एम एम एफ अपॉन प्रतिस्तंभ। जहाँ जैसे विद्युतीय सर्किट में ई एम एफ होता है वैसे यहाँ पर एम एम एफ होता है। जैसे वहाँ रेजिस्टेंस होता है वैसे यहाँ पर चुंबकीय सर्किट में क्या होता है? प्रतिस्तंभ। वैसे चुंबक वाला चैप्टर इससे अगला चैप्टर है, अभी के लिए इतना ही जान लीजिए। फाइव बराबर होता है एन आई अपॉन एस।
एम एफ का मात्रक एम्पियर टर्न या गिलबर्ट है, ये डायरेक्ट पूछा जाता है तो आप याद करेंगे एम एफ का मात्रक क्या होता है, एम्पियर टर्न या फिर गिलबर्ट। चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक वेबर, चुंबकीय प्रतिस्तंभ एस, ठीक है, इसका मात्रक होता है one upon mu dot L by A. इसका मात्रक क्या होता है, ampere turn per weber. S बराबर M M F upon phi, वही जो पहले सूत्र देखा था फाइव बराबर क्या था वहाँ पर M M F upon S, तो वहीं से अब एस बराबर क्या हो गया, M M F upon phi. चुंबकीय प्रतिस्तंभ एस विद्युत प्रतिरोध के अनुरूप होता है। अभी मैंने थोड़ी देर पता पहले बताया था कि चुंबकीय प्रतिस्तंभ जो होता है वो विद्युत प्रतिरोध के समरूप होता है, अनुरूप होता है। ससेप्टेंस प्रतिस्तंभ के व्युत्क्रमानुपाती होता है। ससेप्टेंस क्या होता है, प्रतिरोध के विलोमानुपाती, प्रतिरोध या प्रतिस्तंभ। चुंबकीय क्षेत्र का जो प्रतिरोध होता है उसको कहते हैं प्रतिस्तंभ। ससेप्टेंस चालक तत्व के समानुपाती होता है। जैसे चुंबकीय सर्किट में चालकता होती है ठीक वैसे ही, या चालकत्व होता है वैसे ही यहाँ पर क्या होता है, ससेप्टेंस। चुंबकीय फ्लक्स फाई विद्युत धारा आई के समानुपाती होता है। अभी मैंने बताया जब ये सूत्र हम पढ़ रहे थे फाई वाला, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में स्थित धारावाही चालक पर लगने वाला बल एफ का मान क्या होगा, B L B sine theta. चालक पर लगने वाले बल का मान अधिकतम नब्बे डिग्री पर होता है। चालक पर लगने वाले बल का मान जीरो तथा एक सौ अस्सी पर कितना होता है, न्यूनतम। अगर समांतर चालक, दो समांतर चालकों के बीच एफ निम्नलिखित है, देखो दो चालक हैं जिनमें धारा यदि एक ही दिशा में प्रवाहित हो रही हो तो उनके बीच में जो बल लगेगा वह क्या लगेगा, mu upon two pi I one I two upon D square, ठीक है, ये है। यदि दो समांतर वाही चालकों में धारा एक ही दिशा में बह रही है, देखो ये एक ही दिशा में बह रही है तो उनके बीच आकर्षण बल लगेगा, ठीक है। कई बार जब आप ज़्यादा डिटेल में नहीं पढ़ते हैं तो अगर पूछा जाए कि दो, दो समांतर चालक हैं उन दोनों में धारा एक ही दिशा में बह रही है तो उनके बीच बल क्या लगेगा, और वहाँ पर हमको याद आता है क्या कूलॉम का नियम, आकर्षण प्रतिकर्षण, तो वहाँ पर हम प्रति आकर्षण लगा देते हैं, जबकि लगता कौन सा बल है उनके बीच, आकर्षण बल। क्यों लगता है, इसी सूत्र के कारण जो अभी पहले समझाया था, ठीक है। दूसरे पेज पर चलते हैं। यदि दो धारावाही चालकों में धारा विपरीत दिशा में बह रही हो तो उनके बीच प्रति आकर्षण बल लगेगा। मतलब ये सर्किट है, इसमें धारा इधर प्रवाहित हो रही है, सर्किट क्या तार, और इसमें धारा इधर प्रवाहित हो रही है, तो दोनों के बीच कौन सा बल लगेगा, प्रति आकर्षण बल। और सेम दिशा में प्रवाहित हो रही है तो आकर्षण बल। प्रेरक परिपथ में विद्युत धारा का मान बढ़ना अथवा घटना, तो धारा की वृद्धि में स्थिति ये हो जाती है, ये वाला समीकरण दिया है ये, और छः में स्थिति क्या हो जाती है, ये वाली हो जाती है। समय नियतांक टी बराबर होता है एल बाई आर, टी बराबर क्या होता है, एल बाई आर सेकेंड, ठीक है। आई बराबर बी अपॉन आर, अधिकतम मान, अंतिम मान, अंतिम ज्ञात मान, ठीक है। एक शुद्ध प्रेरक को पूर्णतः आवेशित होने में कितना समय लगता है, फाइव टी। एक प्योर अगर इंडक्टर है तो उसको पूरी तरह से चार्ज होने में कितना समय लगेगा, फाइव टी। समय नियतांक का मात्रक क्या होता है, टी। ये पूछा ही जाता है, टी का जो मात्रक होता है क्या होता है, सेकंड। भंवर धारा हानियों के लिए सूत्र क्या है, भंवर धारा हानियों को हम पी सफिक्स में ई से प्रदर्शित करते हैं। इसका जो सूत्र है वो ये है, देख लीजिए और याद कर लीजिए। शैथिल हानि को हम प्रदर्शित करते हैं पी एच से, पी एच का मान का जो सूत्र है वो कितना होता है, ये होता है, देखो, ठीक है। फिर है आवृत्ति है बराबर आवृत्ति है, इसमें बी बराबर अधिकतम फ्लक्स है, वी वाला वी कोर का आयतन है और टी परिपथित कोर की मोटाई है, ठीक है। देखो म्यू म्यू नॉट, म्यू और म्यू आर में संबंध कौन सा होता है? तो म्यू नॉट इन सब में जो संबंध होता है वो होता है ये। कौन सा संबंध होता है? ये इधर दिखाया है यहाँ पर। जैसे वहाँ पर एप्सिलॉन था, ठीक वहाँ यहाँ पर म्यू है, तो म्यू आर क्या है? आपेक्षिक चुंबकशीलता, म्यू नॉट वायु की चुंबकशीलता और म्यू परम चुंबकशीलता, ठीक है। ये इनसे संबंधित सूत्र है, कई बार ऐसा ही प्रश्न पूछा जाता है। म्यू नॉट का मान कितना होता है? फोर पाई गुणा दस की पावर माइनस सात हेनरी पर मीटर। अब इसके प्रश्न आ गए, प्रश्न करते हैं। दो कुंडलियों में स्वप्रेरक क्रमशः एल वन और एल टू है, उनके बीच श्रेणी में लगने वाले एवं उनके मध्य पारस्परिक प्रेरक एम हेनरी होने पर परिणामी प्रेरकत्व का अधिकतम मान क्या होगा? इसके लिए सूत्र जब हम स्टार्टिंग में पढ़ रहे थे वही था एल वन बराबर, सॉरी एल बराबर L one plus L two plus two M, plus minus होता तो और ज़्यादा अच्छा होता है। ये वाला देखो, अगर दो इंडक्टर हैं और दोनों ऐसे श्रेणी में लगे हैं तो उनके लिए जो सूत्र होगा वो होगा ये एल ए बी बराबर। इन दोनों के बीच टोटल एल पूछ लिया जाए तो क्या होगा ये। पारगमता की इकाई क्या होती है? मतलब पारगमता किसके अनुरूप होती है? तो ये होती है चालकत्व के। किसके? चालकत्व के। एक मैक्सवेल का मान कितना होता है? दस की पावर माइनस आठ वेबर। कितना होता है? दस की पावर माइनस आठ वेबर। प्रायोगिक प्रेरकत्व का शक्ति गुणक कितना होता है? पश्चगामी होता है। कितना होता है? पश्चगामी, ठीक है। क्यों होता है ये आप बताएँगे कमेंट करके। प्रेरकत्व की बीमा क्या होती है? तो प्रेरकत्व की बीमा होती है फ्लक्स प्रति धारा, ठीक है। एल बराबर होता है फाइव आई आई। विद्युत जड़त्व इनर्शिया क्या होता है? विद्युत जड़त्व किसके समान होता है? तो प्रेरकत्व के, ठीक है। अगला देखो, लेंज के नियम के अनुसार कौन सा समीकरण सही है? लेंज के नियम में माइनस का चिन्ह आता है, किसी भी विकल्प में माइनस का चिन्ह है नहीं, यहाँ पर ही है, तो विकल्प नंबर ए सही आंसर। अगला प्रश्न देखो, लेंज का नियम किस सिद्धांत पर आधारित है? जब हम थ्योरी पढ़ रहे थे तो वहाँ था कि लेंज का नियम ऊर्जा संरक्षण के नियम पर आधारित है। किसी प्रेरक को पूरी तरह चार्ज होने में कितना समय लगता है? बताइए आप, कितना समय लगता है? किसी प्रेरक को पूरी तरह से चार्ज होने में कितना समय लगता है? तो ये समय लगता है फाइव टी, और टी बराबर क्या होता है? एल बाई आर, ठीक है। आपेक्षिक चुंबकशीलता म्यू आर का मान वायु के लिए कितना होता है? तो वायु के लिए मान कितना होता है? एक। आठ हेनरी के प्रेरक में वोल्टेज क्या होगा यदि प्रेरक में धारा परिवर्तन की दर जीरो पॉइंट पाँच एम्पियर है प्रति सेकंड है? तो बी बराबर यहाँ पर पूछा है, एल हमको दिया है, D I upon D T से जो है उसका भी मान दिया है, तो बी बराबर होता है L D I upon D T. B की मान निकालने हैं हम, एल का मान आठ रख दिया और D I upon D T का मान कितना जीरो पॉइंट फाइव रख दिया, तो गुणा करी तो कितनी आया? फोर वोल्ट। शुद्ध प्रेरक परिपथ में क्या होता है? धारा आपूर्ति वोल्टेज से नब्बे डिग्री पीछे होती है, बताया ना। और कैपेसिटर वाले में धारा क्या होती है? नब्बे डिग्री आगे होती है।
आगे देखो, प्रेरक में संचित ऊर्जा किस, कौन सी, इनमें से कौन सा समीकरण है जिससे हम प्रेरक में जो ऊर्जा स्टोर होती है उसको प्रदर्शित करते हैं? तो हाफ एल स्क्वायर आई या फिर one upon two under root L I square. इसके लिए सही सूत्र क्या था? मैंने आपको कंफ्यूज करने के लिए ही पहले ये लगाया था, हाफ एल आई स्क्वायर, ठीक है। आगे देखेंगे, क्षणिक धारा किसके कारण होती है? प्रेरक में जो क्षणिक धारा होती है मतलब वो किस कारण होती है सर्किट में? प्रेरक और धारिता में जो संग्रहित ऊर्जा में परिवर्तन होता है उसके कारण। आगे देखें, एक प्रेरक में ऊर्जा किसके रूप में संचित करता है? तो प्रेरक जो होता है वो चुंबकीय क्षेत्र के रूप में ऊर्जा स्टोर करता है। यदि कुंडली में कई फेरे हैं, सही है, कुंडली में कई फेरे हैं, एक वरिष्ठ काल स्थिरांक वाली है, तद तदनुसार उसके फेरों की संख्या दोगुनी कर दी जाए तो उसका जो टाइम कांस्टेंट है उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा? चार गुना हो जाएगा। कैसे हो जाएगा? देखो, टाइम कांस्टेंट होता है एल बाई आर, ठीक है, और एल बराबर क्या होता है? Mu N square A by L, क्योंकि एल डायरेक्टली डिपेंड करता है एन के स्क्वायर पर, तो जब वो उसको दोगुना करा जाएगा तो दो को स्क्वायर कितना हो जाएगा? चार, ठीक है, तो चार इसका आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखो, दो युग्मित कुंडलियां जो श्रेणी में जुड़ी हैं जोड़ के आधार पर 160 मिली हर्ट्ज या मिली हेनरी, मिली हेनरी तथा 8 मिली हेनरी के बराबर प्रेरक वाली है, तदनुसार उन कुंडलियों के बीच अन्योन्य प्रेरकत्व तो कितना होगा? देखो न्यूमेरिकल आपको करना है, बता दे रहे हैं। एल बराबर होता है L one plus L two, two plus plus minus two M, ठीक है। तो एक ये दे दिया, दूसरा ये दे दिया। अगर मैथमेटिक्स सही से पढ़ी होगी तो मैं दोनों समीकरणों को हल करेंगे तो कितना आएगा? फोर एम बराबर सोलह माइनस आठ मतलब आठ एम एच, तो एम बराबर हो जाएगा टू एम एच। निम्नलिखित में से कौन सा समीकरण एक परिनलिका के स्वप्रेरक के लिए सही है? तो इसके लिए समीकरण जो सही है वो होता है एल बराबर mu naught N square A by L. छः वेबर टर्न का एक चुंबकीय फ्लक्स कुंडली में प्रवाहित होता है, जब उसमें तीन एम्पियर की विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो कुंडली का प्रेरक कितना होता है? ये क्वेश्चन आपको करके बताना है, ठीक है। बाकी न्यूमेरिकल दे रखे हैं यहाँ पर ज़्यादा, देख लीजिए न्यूमेरिकल। एक 120 वोल्ट 60 वाट का ताप लैंप एक फेज वाली एसी आपूर्ति से 220 वोल्ट 50 हर्ट्ज कह लीजिए साइकिल पर सेकंड पर चालू करना है। इसके लिए एक परिपथ के अवयव को लैंप के श्रेणी में जोड़ना है, तदनुसार निम्नलिखित में से कौन सा अवयव बेहतर होगा? तो उसके लिए बेहतर होगा शुद्ध धारिता। क्या होगा? शुद्ध धारिता। क्यों होगा? देखो लैंप की श्रेणी में शुद्ध धारिता का अवयव जोड़ना बेहतर होगा। 20 हेनरी की एक चोक में 600 मिली एम्पियर की विद्युत धारा है। चोक द्वारा चुंबकीय क्षेत्र के रूप में संग्रहित ऊर्जा की गणना करें।
तो जो चोक में संग्रहित ऊर्जा होती है उसके लिए सूत्र होता है यू बराबर half L I square. L का मान दे रखा है, आई का मान दे रखा है, काट पीट करेंगे अपने आप आंसर आ जाएगा निकल के। दो युग्मित प्रेरक हैं, एल वन का मान एल टू का मान दे रखा है, के का मान दे रखा है। ये सूत्र स्टार्टिंग में आया था, तो एल वन और एल टू के मान जब दे रखे हो, के के मान दे रखे हो, तो एम बराबर क्या होता है, K under root L one L two. L one L two का मान रखा, के का मान रखा, दोनों की मल्टीप्लाई कर दी, एम का मान हमको प्राप्त हो गया। पांच समान प्रेरकत्व वाले प्रेरक एक श्रृंखला समायोजन में समतुल्य प्रेरकत्व क्या होगा, फाइव एल होगा। अगर श्रेणी में जुड़े हैं, श्रृंखला मतलब देखो यहाँ श्रृंखला दिया है मतलब श्रेणी, तो एल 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 को जब पांच बार जोड़ेंगे तो क्या आएगा, फाइव एल। आगे देखेंगे, एक विद्युत चालक का कौन सा गुण विद्युत धारा में बदलाव का विरोध करता है, तो करंट में जो बदलाव होगा उसका प्रेरकत्व होता है जो धारा में बर, धारा परिवर्तन का विरोध करता है, जबकि जो कैपेसिटर होता है वो वोल्टेज परिवर्तन का विरोध करता है। ठीक है, आगे देखेंगे, अगला चैप्टर है चुंबकत्व, बहुत ही बढ़िया चैप्टर है। कल इसकी क्लास आएगी इसी चैनल पर, तो क्लास कैसी लगी ये कमेंट करके ज़रूर बताना है, और कोई कमी हो तो ये भी कमेंट करके ज़रूर बता दीजिए ताकि मैं अगली क्लास में सुधार दूंगा। तब तक के लिए इसी चैनल के साथ जुड़े रहिए, मिलते हैं अगली क्लास में। जय हिंद, जय भारत।